नमस्कार, न्यूज टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला आप शुरू करते हैं। जिले के सात पंचायतों और दो नगर परिषद क्षेत्र में आज आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया। टोंटो प्रखंड के टोंटो पंचायत में आयोजित शिविर में विधायक दीपक बिरुवा शामिल हुए। विधायक दीपक बिरुवा, जिला परिषद सदस्य राज तुबिद, प्रखंड प्रमुख बारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी अनुप्रिया और अंचलाधिकारी अनुप कच्छप के द्वारा लाभुकों को सरकारी योजनाओं का लाभ दिया गया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए विधायक ने कहा कि पहले गांव के लोगों को अपनी समस्याओं और योजना का लाभ लेने के लिए जिला व प्रखंड कार्यालय का चक्कर लगाना पड़ता था। राज्य सरकार ने आम जन की परेशानी को देखते हुए सरकार आपके द्वार शुरू किया। अब सभी विभाग आमजन की समस्या सुलझाने जनता के द्वार तक जा रहे हैं, इसका लाभ जरूर लीजिए। विधायक ने कहा कि जिन लोगों को विधवा एवं वृद्धा पेंशन नहीं मिल रहा है, ऐसे जरूरतमंदों को चिन्हित कर लाभान्वित कराने का निर्देश पदाधिकारियों को दिया गया है। यह वन क्षेत्र है, इसलिए वन पट्टा अधिकार के लिए भी विशेष व्यवस्था दी जानी चाहिए। विधायक ने कहा कि यदि ग्रामीण योजना से छूट रहे हैं तो शिक्षित लोगों, स्थानीय जनप्रतिनिधि और प्रशासनिक अधिकारियों को ग्रामीणों को योजना से लाभान्वित कराने की जिम्मेदारी लेनी होगी। टोंटो प्रखंड के टोपा बेड़ा में पुल निर्माण कार्य को लेकर उत्पन्न किए जा रहे विवाद पर विधायक दीपक बिरुवा ने कहा कि टोपा बेड़ा और हरता हातू के बांधा बेड़ा दोनों जगहों पर पुल बहुत जरूरी है। बारिश के समय पानी बढ़ने से आवागमन पूरी तरह ठप हो जाता है। टोपा बेड़ा में देव नदी पर पुल निर्माण की स्वीकृति हो चुकी है और बांधा बेड़ा पुल निर्माण टेंडर प्रक्रिया में है। दोनों पुल निर्माण को लेकर गंभीर थे जो सफल हुआ। अब दोनों जगहों पर पुल निर्माण होगा। झारखंड राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा की उपस्थिति में कांग्रेस भवन में राज्यसभा सांसद मल्लिकार्जुन खड़गे के अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष निर्वाचित होने पर कांग्रेसियों द्वारा खुशी मनाई गई। इस अवसर पर मिठाइयां बांटकर एवं आतिशबाजी कर प्रसन्नता व्यक्त की गई।
पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा ने कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में कांग्रेस आने वाले लोकसभा चुनाव में नई ऊंचाइयों को छुएगी। लोकतांत्रिक पद्धति से निर्वाचित राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे दूसरे आम कार्यकर्ता के लिए प्रेरणा स्रोत का काम करेंगे। जिस तरह से पार्टी के प्रति अपनी निष्ठा दिखाते हुए एक छोटे से कार्यकर्ता से राष्ट्रीय अध्यक्ष जैसे महत्वपूर्ण पद पर पहुंच पाए। मधु कोड़ा ने कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने से कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के नेतृत्व में चलाई जाने वाली भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम को और अधिक बल मिलेगा।
मल्लिकार्जुन खड़गे जी आज चुनाव जीतने से एक पार्टी के कार्यकर्ता में काफ़ी खुशी है। पश्चिम सिंहभूम में भी वह खुशी दिख रही है। काफ़ी उत्साह है, उत्साहित है लोग। नया इनका माननीय के मल्लिकार्जुन खड़गे जी का अध्यक्षता अध्यक्ष के रूप में पार्टी को यहाँ पर नेतृत्व मिलेगा। स्वाभाविक रूप से यहाँ पर उस संगठन को अभी मजबूत मिलेगा और आगे भी संगठन बढ़ेगा। और रा, राहुल जो हमारे राष्ट्रीय नेता है आदरणीय राहुल गांधी जी का जो भारत जोड़ो अभियान जो पदयात्रा कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक जा रहा है, इसको और भी ज़्यादा बल मिलेगा आने वाला दिन में। काफ़ी कांग्रेस को मजबूती के साथ में एक दो हज़ार चौबीस के जो चुनाव आने आने वाले हैं, इसमें काफ़ी उन इससे फायदा मिलेगा कांग्रेस को और विजय का रास्ता हम ये हम समझते हैं इसको हम लोग हम लोग हासिल करेंगे। ऐसा कार्यकर्ता लोग आशा भरी निगाह से आज देख रहे हैं।
नगर निकाय चुनाव और 2024 में होने वाले लोकसभा एवं विधानसभा चुनाव को देखते हुए झारखंड मुक्ति मोर्चा ने संगठन को निचले स्तर पर मजबूत बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। जिला समिति ने चाईबासा एवं चक्रधरपुर नगर समिति का गठन कर उसका पूर्ण विस्तार करते हुए संगठन को मजबूत करने का प्रक्रिया आरंभ कर दी है। आज परिसदन में केंद्रीय समिति के सदस्यों के साथ जिला समिति के पदाधिकारियों की विशेष बैठक जिला उपाध्यक्ष इकबाल अहमद की अध्यक्षता में हुई। निर्णय लिया गया कि केंद्रीय समिति द्वारा प्राप्त गाइडलाइन के अनुसार रायशुमारी कर सर्वसम्मति बनाते हुए दोनों नगर समितियों के लिए पदाधिकारियों के नामों को अंतिम रूप देने हेतु आगामी 23 अक्टूबर को विशेष बैठक होगी। चाईबासा नगर समिति की बैठक जिला परिषद सभागार में केंद्रीय समिति के सदस्य सह विधायक दीपक बिरवा और जिला सचिव सोनाराम देवगम की उपस्थिति में तथा चक्रधरपुर नगर समिति की बैठक विशेष रूप से जिला अध्यक्ष सह विधायक सुखराम उरांव की उपस्थिति में वन विश्रामागार चक्रधरपुर में आहूत किया जाएगा। दोनों नगर समितियों के गठन संबंधी प्रक्रिया को सुचारू ढंग से संपन्न कराने के लिए जिला स्तर पर संयोजक मंडली का गठन किया गया है। चाईबासा नगर के लिए केंद्रीय सदस्य सह जिला उपाध्यक्ष इकबाल अहमद पर्यवेक्षक और जिला कोषाध्यक्ष सुभाष बनर्जी प्रभारी होंगे तथा केंद्रीय सदस्य सह जिला उपाध्यक्ष दिनेश चंद्र महतो, नगर परिषद अध्यक्ष डोमा मिंज और मानाराम कुदादा सदस्य होंगे। उसी तरह से चक्रधरपुर नगर के लिए केंद्रीय सदस्य भुवनेश्वर महतो पर्यवेक्षक और केंद्रीय सदस्य राहुल आदित्य प्रभारी तथा केंद्रीय सदस्य सह जिला उपाध्यक्ष दीपक कुमार प्रधान, चमरू जामुदा और प्रदीप महतो सदस्य होंगे। रायशुमारी कर सर्वसम्मति बनाते हुए दोनों नगर समितियों के पदाधिकारियों के नामों को अंतिम रूप देने के पश्चात जिला समिति द्वारा नामों की सूची की अनुशंसा अनुमोदन हेतु केंद्रीय समिति को प्रेषित किया जाएगा। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के दौरान ग्रामीणों की मांग पर उपायुक्त ने उत्क्रमित उच्च विद्यालय उलीगुटू में चार क्लासरूम बनवाने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। कार्यक्रम के दौरान सड़क दुर्घटना में घायल छात्र अनमोल बोयपाई की इलाज कराने में मदद करने में ग्रामीणों ने और अनमोल के माता पिता ने उपायुक्त का आभार जताया। उपायुक्त द्वारा अनमोल के पिता को कल्याण विभाग की ओर से मैक्स पिकअप देने का निर्देश दिया गया।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, Chaibasa.
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा।
महिला कॉलेज के बीएड विभाग द्वारा दीपावली के उपलक्ष्य में दीपोत्सव मनाया गया। महिला कॉलेज की प्राचार्या डॉक्टर प्रीति बाला सिन्हा तथा बीएड विभाग के विभागाध्यक्ष मुबारक करीम हाशमी तथा सभी शिक्षक शिक्षिकाओं ने दीप जलाकर समारोह का शुभारंभ किया। बीएड सेमेस्टर चार तथा सेमेस्टर दो की छात्राओं के बीच रंगोली, दीप सज्जा, lamp making, painting, calligraphy, Deepawali पकवान तथा इको फ्रेंडली दीपावली पर भाषण प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। साथ ही सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित किया गया। प्राचार्या ने सभी छात्राओं को दीपावली की शुभकामनाएं दी। इको फ्रेंडली दीपावली मनाने के लिए एवं इस बात को अपने आसपास के समाज में भी फैलाने के लिए सभी छात्राओं को प्रेरित किया गया। विभिन्न प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय तथा तृतीय स्थान प्राप्त करने वाली छात्राओं को पारितोषिक वितरण किया गया। मझगांव प्रखंड के खैरपाल में सड़क चौड़ीकरण के बकाया मुआवजा भुगतान के मामले को लेकर मंझारी प्रखंड जिला परिषद सदस्य माधव चंद कुंकल की अध्यक्षता में खैरपाल हाट चौक में बैठक हुई। ग्रामीणों ने मामला से अवगत कराते हुए बताया कि विगत नौ साल पूर्व पड़सा चौक से बलियापोसी खैरपाल होते हुए सड़क चौड़ीकरण में जमीन चली गई, मगर राज्य सरकार ने अब तक भुगतान नहीं किया। माधव चंद्र कुंकल ने कहा कि राज्य सरकार को अपने मंत्रियों के लिए 45 लाख की फॉर्च्यूनर गाड़ी एवं 10 करोड़ रुपए का बंगला बनवाने के लिए पैसा है, लेकिन 9 साल से सड़क चौड़ीकरण का पैसा भुगतान करने के लिए नहीं है। सड़क चौड़ीकरण के बकाया भुगतान की मांग को लेकर सभी ग्रामीण एकजुट होकर आगामी दिनांक 11 नवंबर को मझगांव प्रखंड कार्यालय के समक्ष विशाल धरना प्रदर्शन करेंगे।
आज जो है आपका मझगांव प्रखंड अंतर्गत खरपाल गांव में तमाम जो रैयत हैं जिनका सड़क चौड़ीकरण में उनका जमीन चला गया, लेकिन अब तक जो है विगत नौ साल से उनका मुआवजा नहीं मिला है। इन मुआवजा के सवाल पर आज खैरपाल गांव में एक बैठक हुआ और तमाम ग्रामीणों ग्रामीणों में आक्रोश है कि सरकार जो है नौ साल से तमाम रैयतों को ठगते आ रही है और उनको मुआवजा भुगतान नहीं हो रहा है। तो मुआवजा भुगतान के सवाल पर तमाम ग्रामीणों ग्रामीण जो है आगामी ग्यारह नवंबर को प्रखंड कार्यालय मझगांव घेराव करके अपना विरोध दर्ज करेंगे और सरकार से हम लोग मांग करते हैं कि तमाम रेत जिनका सड़क चौड़ीकरण में जमीन चला गया है तत्काल उनका मुआवजा भुगतान हो ताकि उनको उनका हक अधिकार और और न्याय मिल सके। इन्हीं मांगों को लेकर के ग्यारह नंबर का धरना और तमाम लोग जो एकजुट।
सदर प्रखंड के तिरिल बूटा गांव में पंचायत प्रतिनिधियों, मानकी मुंडा, बुद्धिजीवियों और ग्रामीणों ने आज एक बैठक की, जिसमें चाईबासा टाटा मुख्य मार्ग में बाईपास से लेकर आयता गांव तक नो एंट्री के कारण कतार में खड़े वाहनों से हो रही समस्याओं पर चर्चा की गई। बैठक में जिला परिषद सदस्य लालमुनि पूर्ति ने कहा कि आसपास के कई ग्रामीणों को व्यापारिक, मजदूरी, नौकरी, शैक्षणिक कार्य से जाने में काफी परेशानी हो रही है। इस संबंध में प्रशासन को लिखित में दिया जाएगा। मुखिया विजय देवगम ने कहा कि टाटा जाने वाले मुख्य सड़क पर रोजाना दोनों तरफ ट्रकों का जाम लगा रहता है। स्कूल के बच्चे देर से स्कूल पहुंच रहे हैं, लोग दुर्घटना का शिकार हो रहे हैं। मुंडा लखींद्र देवगम ने कहा कि चाईबासा टाटा रोड अत्यंत व्यस्त रोड हो गया है। मालवाहक वाहनों के खड़ा होने से प्रतिदिन आमजनों की परेशानी बढ़ गई है। मुंडा सुरेश बिरुली ने कहा कि प्रतिदिन लगभग पाँच सात किलोमीटर तक सैकड़ों ट्रक खड़े किए जाते हैं, लोगों को चलने के लिए जगह नहीं मिल पाता है। मुंडा ठाकुर सिंह पूर्ति ने कहा कि प्रशासन को नो एंट्री के समय वाहनों को चाईबासा से पाँच से छह किलोमीटर दूर खड़ा करने या फिर वैकल्पिक पार्किंग व्यवस्था पर विचार करना चाहिए।
गैसोटी और पंचायत बदरुई के मुंडा मन की एवं मुखिया एवं रायतगण बाईपास से आयता तक जाम के संबंध में एक बैठकी ग्राम तिरुलबुटा में रखी गई थी। इसमें काफ़ी लोगों ने अपने विचार व्यक्त किया और इससे निजात हेतु हम लोगों ने एक प्रशस्ति पत्र तैयार किया उपायुक्त के नाम से और उस ज्ञापन को हमारे ग्राम पंचायत के मुखिया एवं मुंडागढ़ जाकर के उपायुक्त को सौंपेंगे और मांग पत्र सौंपने के बाद भी कोई निराकरण नहीं होता है जाम से, तो हम लोग उसके पश्चात रोड जाम करने की हम लोगों ने विचार किया है। इसीलिए प्रशासन से हम मांग करते हैं कि ये प्रशस्ति पत्र देने के तत्काल इसका निराकरण किया जाए, अन्यथा हम लोग रोड जाम करने के लिए बाध्य होंगे।
आज जिले के खूंटपानी प्रखंड के पंचायत लोहरदा में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ विधायक दशरथ गागराई, कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के सचिव अबू बकर सिद्दीकी, उपायुक्त अनन्य मित्तल ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए विधायक दशरथ गागराई ने कहा कि राज्य सरकार के तीन वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य पर सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन पूरे राज्य में दो चरण में किया जा रहा है। यहाँ पर विभिन्न विभागों का स्टॉल लगाया गया है। इन स्टॉल के माध्यम से सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का बढ़ चढ़कर लाभ उठाएं। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के सचिव अबू बकर सिद्दीकी पी ने कहा कि किसी भी प्रकार की समस्या का समाधान इन शिविरों में कराया जा सकता है। आप अपनी समस्या लेकर संबंधित विभाग के शिविर में जाएं। वहां उपस्थित प्रतिनिधि के द्वारा आपकी समस्या का त्वरित समाधान किया जाएगा। उन्होंने उपायुक्त को निर्देशित करते हुए कहा कि विशेष ध्यान रखा जाए कि एक भी अर्हताधारी लाभुक सरकार द्वारा चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं से वंचित न रहे। उन्होंने कहा कि शिविरों में खुद भी भाग ले और बाकी लोगों को भी भाग लेने के लिए प्रेरित करें, ताकि अधिक से अधिक संख्या में लोग शिविर में आकर सरकार द्वारा दिए जा रहे जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ प्राप्त कर सकते हैं।
हम लोग जो आप सभी जानते होंगे, राज्य सरकार के द्वारा आपकी योजना आपकी सरकार प्रशासन आपके द्वारा जो कार्यक्रम जो चलाया जा रहा है, उसी में हम लोग चाईबासा और सिमडेगा जिला के लिए मेरे प्रभारी के रूप में नामित है। तो उसी के क्रम में आज यहाँ भ्रमण किया। क्योंकि ऐसा तो हमने कोई कार्यक्रम बहुत पहले से नहीं दिया गया था, अचानक सुबह से आकर बोला तो हम देखा काफ़ी अच्छा माहौल है, काफ़ी भीड़ भाड़ भी बहुत अच्छा है, इसका ये संदेश मिलता है, जनता इसको अच्छा से ले रहा है, जनता इससे बहुत सहयोग कर रहा है और कई अलग अलग डिपार्टमेंट का भी स्टॉल लगाया हुआ पाया गया। तो इस स्टॉल के माध्यम से अलग अलग योजना का प्रचार प्रसार जरूर होगा, साथ ही साथ उनका जो समस्याओं का भी निदान करने का प्रयास हो रहा है। और डे टू डे जो डेली हर प्रखंड में जो हो रहा है उसका रिपोर्ट मुझे भी मिलता है। तो हमने डीसी साहब को भी डायरेक्शन देते हैं, जहाँ तक संभव हो प्रयास करना चाहिए हर आदमी का समस्या का समाधान हो, वो लंबित नहीं है। फिर भी आप भी जानते हैं एक आध समस्या हो सकता है, कुछ टाइम लगने वाला भी होगा, लेकिन फिर भी उसको भी फॉलो अप का होना चाहिए ताकि जनता को प्रशासन के प्रति जो भरोसा है वो बना के रखे। अदरवाइज तो कार्यक्रम बहुत अच्छा है, पब्लिक भी बहुत अच्छा है, जनप्रतिनिधि सबका पार्टिसिपेशन है और आप भी हम देख रहे हैं मीडिया भी अच्छा इन्वॉल्व है। ये जनता के लिए सरकार का प्रयास है, इसको सफल बनाना सबका जवाब।